हाँ तो मेरे CA FOUNDATION के प्यारे भाई और बहनों, उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा। वैसे आपके कमेंट्स तो बहुत ज्यादा अच्छे आए थे। मेरे बैकग्राउंड को थोड़ा सा इग्नोर करना और मेरे वीडियो पे ज्यादा फोकस करना, कंटेंट में ज्यादा फोकस करना। आज के एग्जाम में ACT के मटेरियल से 101 मार्क्स यानी कि 101 मार्क्स के क्वेश्चन पेपर आए। अब आप बोलोगे सर 100 मार्क्स का तो पेपर ही होता है, सर 101 मार्क्स का कहाँ से आ जाएगा? भाई 100 मार्क्स का आपको अटेम्प्ट करना होता है ना, क्वेश्चन तो उसके जो थोड़े ज्यादा होते हैं, ऑप्शन दिया जाता है आपको। तो ऐसे करके 101 मार्क्स के क्वेश्चन फंसे। और ये मैं हवा पे बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको प्रूफ के साथ ये सारी चीजें दिखाऊंगा, टाइम स्टैम्प के साथ आप क्लिक करके वो चीजें देख सकते हो कि जो चीज मैंने वन डे बिफोर REVISION में पढ़ाई है या जो मैंने सुपर 80 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे, सब का सब वहीं से पूछा हुआ है। यानी कि अगर आपने वन डे बिफोर भी अगर किया होता ढंग से और अगर आपने सुपर 80 भी किया होता तो आप आराम से पास हो जाते। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप यूट्यूब के लेक्चर पे निर्धारित रहें और उसके बेसिस पे अपना डिसीजन ले आगे आने वाले करियर का। इस पे भी मैं बोलूंगा, मैं हार्डली 5 से 7 मिनट के अंदर पूरे वीडियो को कंक्लूड करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे पता है आपका नेक्स्ट पेपर भी आपके सिर पे सवार है। फटाफट मैं आपको बताना चाहता हूँ, सबसे पहले ये जो पीडीएफ है जिसमें मैं अपना पूरा प्रूफ दिखाया हुआ हूँ कि जैसे कि मैं बोलूं कंटिन्यूइंग गारंटी और गारंटी ऑब्टेन्ड बाय मिसरिप्रेजेंटेशन, ये मेरे बुल्सआई के क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन 2 ए और 5 बी सेम क्वेश्चन उठ के आए एज it is. और जैसा कि मैं हमेशा अपने सुपर 80 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में बोलूं कि अगर किसी को श्योर सक्सेस चाहिए ना, वो लिंक को क्लिक कर लेना, वो जो लिंक दिख रही है ना ये वाली, इसी लिंक पे मैंने बोला है किसी को श्योर सक्सेस चाहिए ना, क्लिक कर लेना, उसमें आपको दिखेगा कि भाई मेरे बुल्सआई की क्वेश्चन बैंक आप ऑर्डर कर लो, उसके बाहर से कुछ नहीं आएगा। और पहला ही क्वेश्चन जो न्यू सिलेबस का स्पेशल टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का क्वेश्चन 2 ए और 5 बी पेज नंबर 99 105 मेरे बुल्सआई की क्वेश्चन बैंक का same question, almost same question बदला है, कैरेक्टर बस बदल दिए, थोड़ी सी सर्कमस्टांसेस बदल दिए। होल्डिंग सब्सिडरी मैंने Arjun Chhabra Tutorial का टेस्ट जो गॉड लेवल का टेस्ट लिया था वो क्वेश्चन नंबर 3 बी इस पे फंस के आ गया। और बहुत सारे कुछ क्वेश्चन टेस्ट से आए हैं, कुछ क्वेश्चन मेरे सुपर 80 क्वेश्चन से आए और कुछ क्वेश्चन मेरे वन डे बिफोर REVISION में जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोले तो वहां से आए। हर चीज की अकाउंटेबिलिटी है यहाँ पे, फटाफट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो अगर आप देखोगे तो हर चीज की अकाउंटेबिलिटी आपको दिखेगी। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जैसे यहाँ मैं बोल रहा हूँ ना सेक्शन 10 ध्यान से देखो, क्वेश्चन बन सकता है, तो वो जो ये जो कमेंट है ना, ये कमेंट आपको इसी वीडियो के लिंक में मिलेगा। आप जैसे इसको क्लिक करोगे आपको दिखेगा कि सर ने बोला था इसमें बन सकता है और वही क्वेश्चन बना है। तो इसीलिए मैंने ये लिंक बाजू में दी कि आप जाके उसको क्लिक करो और देखो वही बोला था और वही आया। देखो आमतौर पर होता क्या भाई, पढ़ाते सबको ही बराबर है क्या, और पढ़ाने के बाद जो क्वेश्चन आया सब उसका पेपर रिव्यू डाल दिए। अब क्वेश्चन जब आ गया तो पेपर का आंसर बताना इट्स ओके, बट एग्जाम के दरमियान आपको ये चीज बताना कि यार इस पे से यही आएगा और वही चीज अगर अपनी आ रही है, यानी कि इसका मतलब अपने पास कुछ अच्छी चीजें हैं और अपन सेफ हैंड में। तो फटाफट मैं आपको बताना चाहता हूँ क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करें तो मैं क्वेश्चन पेपर डिस्कस यानी कि क्वेश्चन पेपर को क्वेश्चन पढ़ने में मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, फटाफट आपको मैं सारी चीजें बता देता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई एस लायबल रहेगा क्या, तो कंटिन्यूइंग गारंटी का है, बिल्कुल एस यहाँ पे लायबल रहेगा। यहाँ पे एस लायबल रहेगा क्यों, क्योंकि चार इंस्टॉलमेंट प्ले पे करने के बाद उसने नहीं किया, तो पांच इंस्टॉलमेंट के लिए एस लायबल रहेगा। रही बात नेक्स्ट पार्ट की, तो क्योंकि मिस रिप्रेजेंटेशन किया गया था, तो मिस रिप्रेजेंटेशन करके जब आप गारंटी लेते हो तो वहां पे श्योरिटी डिस्चार्ज हो जाता है। तो ये सारे सवाल आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सेकंड में मैं जाता हूं वन बी पे, तो यहाँ पे पूछता है कि भाई सबसे पहले ये बोल रहा है बताइए P Q R private limited जो है क्या वो एबीसी लिमिटेड की भी सब्सिडरी बनेगी? द आंसर इज नो भाई साहब, क्योंकि भाई साहब देखो जो पी क्यू आर लिमिटेड है वो X Y Z private limited की तो सब्सिडरी, क्योंकि X Y Z private limited P Q R limited का क्या कंट्रोल कर रहा है, वो कंट्रोल कर रहा है उसके कंपोजिशन को। बट बात ये है कि क्या X Y Z private limited जो है, जस्ट अ मोमेंट दोस्तों, हाँ जी, तो बात ये आती है कि क्या X Y Z private limited जो है क्या वो एबीसी को सब्सिडरी बना के रखा हुआ है या एबीसी होल्डिंग है क्या X Y Z private limited की? नहीं भाई साहब, X Y Z private limited मात्र पांच हजार शेयर रखी हुई है। एबीसी लिमिटेड के पास टोटल बीस हजार शेयर है, उसमें से पांच हजार एक्स वाई जेड रखी हुई, पच्चीस परसेंट बस रखी हुई है। तो X Y Z private limited ABC limited में पच्चीस परसेंट रखी हुई, एक बात, और X Y Z private limited P Q R private limited का कंपोजिशन कंट्रोल कर रही है। तो ये होल्डिंग और ये सब्सिडरी यहां तक तो समझ में आया। अब पी क्यू आर बोलता है कि भाई मैं भी सब्सिडरी हूं, किसकी? एबीसी की। अबे तुम कहां से एबीसी की सब्सिडरी हो जाओगे बताओ? यहाँ पे बोल रहा है कि भैया देखो now P Q R private claims the status of, नहीं हो सकता। नेक्स्ट बोल रहा है state the relationship if any, अगर कोई रिलेशनशिप है एबीसी और एक्स वाई जेड के बीच में, तो डेफिनेटली एबीसी और एक्स वाई जेड के बीच में होल्डिंग, होल्डिंग सब्सिडरी का तो रिश्ता नहीं है, बट हाँ एसोसिएट कंपनी का रिश्ता है, क्योंकि यहां पे अगर आप देखोगे जो X Y Z private limited है वो एबीसी के अंदर पच्चीस परसेंट का वोटिंग पावर रख रही है, तो यहाँ पे होल्डिंग सब्सिडरी तो नहीं, एसोसिएट का रिश्ता जरूर है। मैं क्विक डिस्कस कर रहा हूँ सारी चीजें। और गॉड लेवल टेस्ट पे मैंने इसको दिया हुआ था कि अगर किसी ने होल्डिंग सब्सिडरी बना दिया तो उसको ये भी बन जाएगा। मैं नेक्स्ट में मूव ऑन करता हूँ। जैसे कि आप ये वाला क्वेश्चन देख रहे हो, सेम ये उसके ऊपर है कि भाई परपेचुअल लॉस हो रहा है फिर भी वो कंटिन्यू करना चाहता है, तो ये वन ऑफ द ग्राउंड है डिसोल्यूशन का। सेम क्वेश्चन आपको दिखेगा, मैं हर क्वेश्चन के बाजू में ऐसे ना मार्किंग करके रखा हुआ हूं कि देखो ये ये सारी चीजें मैंने बोली थी और वो वो आई हुई है। तो मैं जीवन में फटाफट आगे बढ़ता हूँ, सेकंड ए पे जाता हूँ। सेकंड ए बोलता है कि देखो भाई सोनी है, एक फ्रेंड है प्रिया का, वो बाय करना चाहता है टू व्हीलर, सेक्शन टेन के ऊपर का क्वेश्चन है। प्रिया ने ऑलरेडी अपनी गाड़ी डिलीवर कर दी सोनी को, और प्रिया के फादर साहब इसका प्राइस डिटरमाइन करने वाले थे, प्रिया के फादर साहब ने डिटरमाइन करने से मना कर दिया, तो प्रिया ने ऑलरेडी दे दिया था व्हीकल, तो क्या वो व्हीकल वापस ले सकती? नहीं, प्रिया को एक रीजनेबल प्राइस मिलेगा किससे? सोनी से, लेकिन व्हीकल वापस नहीं कर सकती।
अगर प्रिया अपना गाड़ी हैंडओवर नहीं की होती तो क्या होता, तो फिर ये अवॉइड हो जाता सेक्शन 10। और बिलीव मी सेक्शन 2A के अंदर यहाँ पे देखो price to be determined the third party, मेरे कमेंट है, इसको क्लिक करना तो आपको मेरा कमेंट दिखेगा। सेक्शन ध्यान से 10 ध्यान से देख लो, क्वेश्चन बन सकता है। और सेम क्वेश्चन जो मैंने फ्रेम करके दिया है ना, बस कैरेक्टर बदल दिया, सेम क्वेश्चन है। आप जाओगे सुपर 80 वाला जो मेरा पीडीएफ है, पेज नंबर 49 निकालना, आपको सेम क्वेश्चन सेम एग्जाम्पल मिलेगा। जितनी भी चीजों की बात कर रहा हूं इसके अंदर, ACT test 1, test 2, 1 day before exam, आपका सुपर 80 क्वेश्चन, सब आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, आप क्रॉस चेक कर सकते हो। मैं फटाफट आगे बढ़ता हूँ, मैं टू बी में जाता हूँ, मैं ओपीसी के ऊपर मैं बताया था कंपनीज एक्ट पूरा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ हॉट टॉपिक बताए थे, 4-5, ज्यादा नहीं, 5 हॉट टॉपिक बताए थे। उन 5 हॉट टॉपिक में से एक ओपीसी का क्वेश्चन बताया था, सिर्फ 5 हॉट टॉपिक बताए थे, उसमें से एक ओपीसी का है। ये सी वाला डिस्कस करने की जरूरत नहीं, एलएलपी वाला। मैं थ्री ए वन के ऊपर जाता हूं। अगेन यहाँ पे देखो बात आ रही है कि भाई ये परपेचुअल लॉस हो रहा है इनको, फिर भी वो चाहता है कि भाई हम पार्टनरशिप को कंटिन्यू करें, तो ये वन ऑफ द ग्राउंड है। बाकी के पार्टनर अप्लाई कर सकते हैं कोर्ट को कि भाई परपेचुअल लॉस हो रहा है तो उसको डिसॉल्व कर लो। मैंने ऊपर भी परपेचुअल लॉस बोल दिया था, बट ये परपेचुअल लॉस वाला नहीं है। बस यहाँ पे ये बोलता है कि भाई कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जो फर्म भले रजिस्टर ना रहे फिर भी अफेक्ट नहीं करेगी। तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे क्वेश्चन वन सी के अंदर अगर आप जाओगे, यहाँ पे मेरे कमेंट है, ये 5 ऐसे पॉइंट है जो अनअफेक्टेड है। और सुनो किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछ सकता है, तो मैंने ये बताया था 5 तो अनअफेक्टेड और उसमें और क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, बराबर है क्या। और मैंने आपको ये भी बोला था जब मैं अपने वन डे बिफोर रिवीजन डाला था, आप ये रिवीजन देख लो और ये सुपर 80 क्वेश्चन लगा लो, बस काम खत्म। तो अगर किसी ने वन डे बिफोर और सुपर 80 क्वेश्चन लगाए, लिटरली उसको काफी सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। और रेगुलर स्टूडेंट के तो बल्ले बल्ले आपको पता ही है, उनके पास बुलसाई की क्वेश्चन में आएंगे। मैं जीवन में आगे आता हूँ, यहाँ पे फटाफट आते हैं अपन, बात कर रही है भाई एक पार्टनर है, एक स्लीपिंग पार्टनर है और एक एक्टिव पार्टनर है। एक्टिव पार्टनर स्टोलन प्रॉपर्टी लेके आता है, सी से स्टोलन प्रॉपर्टी लेके आता है। कौन लेके आता है सी से स्टोलन प्रॉपर्टी? बी लेके आता है। B active partner, A sleeping partner है। अब बात करता है, ए बोलता है मेरे को नहीं पता था सी भाई साहब कि तू चोरी वाला माल मेरे पा-, पार्टनर को बेचा है, तो मैं क्यों लायबल रहूंगा। Section number 24, notice to active partner is notice to firm. हाँ, इस पे एक फ्रॉड वाली बात आती है कि अगर एक्टिव पार्टनर बाहर वालों के मिल के साथ फ्रॉड करने की कोशिश करता है तो notice to active partner notice to firm नहीं कहलाता है। बट वहां पे ऐसा कोई सर्कमस्टांसेस नहीं दिया। और एक बात बताना चाहता हूं आपको, ये सेम क्वेश्चन कौन सा वाला है, three A two, three A two आप जाओ, three A two notice to active partner, super 80 का क्वेश्चन नंबर 63 पढ़ लेना, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। जिसने सुपर 80 में क्वेश्चन 63 लगाया होगा उसको समझ में आएगा, क्योंकि मैंने उसमें पूरा कवरेज कर लिया था। एक फ्रॉड वाला भी क्वेश्चन दे दिया, एक नॉर्मल वाला भी दे दिया, तुरंत बन जाएगा। सुपर 80 का क्वेश्चन नंबर 63 पढ़ लेना, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। जीवन में आगे बढ़ता हूँ फटाफट।
उसके बाद अपने पास आता है, अब भाई साहब ये क्वेश्चन देखो, मैंने जो एसीटी का Arjun Chhabra Tutorial का जो दो रेगुलर टेस्ट लिया था, जो यूट्यूब पे भी किया था, सबके लिए दिया था, एसीटी का टेस्ट वन और टेस्ट टू। टेस्ट वन से भी एक क्वेश्चन आया, ये सेम क्वेश्चन मैंने अपने टेस्ट पे ड्राफ्ट करके दिया था, ऑलमोस्ट 90% सेम है। भाई साहब 20% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रखा है, 10% तमिलनाडु ने, 10% राजस्थान ने, हो गया कितना 40। इसको हम नहीं गिनते। ये ऐसे सेम क्वेश्चन मैंने अपने एसीटी के टेस्ट वन पे दिया हुआ था। और यहाँ पे भाई ये ABC limited own by government company, इनको तो देखेंगे नहीं, तो सीधी सी बात है गवर्नमेंट कंपनी नहीं है। अब देखो ये अगेन ये वाला क्वेश्चन जो ऐसा था जो मैंने बुल्स आई के अंदर रखा हुआ था, अगर आप पेज नंबर 273 में जाओगे तो ये लगभग आपको सिमिलर क्वेश्चन परपेचुअल सक्सेशन के मिलेगा बुल्स आई के क्वेश्चन में। अब यहाँ पे देखो एक ये वाला सवाल आ रहा है कि भाई श्योरिटी के क्या क्या राइट है, वो क्या क्या राइट एंजॉय करता है क्रेडिटर और प्रिंसिपल डेटर के अगेंस्ट। ऑल्दो मैंने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी के लिए बोला था इसमें सब इंपॉर्टेंट है, मैंने इसमें हॉट टॉपिक भी अलग से नहीं दिया था बीइंग वेरी ऑनेस्ट, बट मैं बताना चाहता हूँ आप अगर मेरे वन डे बिफोर में जाओगे, क्वेश्चन थ्री सी में अगर मैं जाऊंगा, क्वेश्चन थ्री सी में वन डे बिफोर में भी मैंने ये टाइम स्टैम्प मार्क करके रखा है। आप जैसे इसको क्लिक करोगे वो सेम चीज मैंने पढ़ाई है चार्ट बना के, यार इसको पढ़ लेना या पढ़ लेना अपने से, ये चार्ट आगे बढ़ता हूं मैं, इंपॉर्टेंट बोला नहीं था but same one day before में पढ़ाया था, कोई वन डे बिफोर भी देख के क्या होगा तो उसको अच्छे से याद आ गया होगा। जीवन में मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65, सेक्शन नंबर 65 के ऊपर बेस्ड है कि भाई पचास हजार रुपए तुमने दे दिया था जे ने एस को, फिर पता चला कि एस एंटी इंक्रोचमेंट करके अपना लैंड बनाया था, सरकार ने उसको गिरा दिया। अब अगर आप फोर ए टू के अंदर जाओगे, सॉरी फोर ए वन के अंदर, देखो मैंने कमेंट क्या दिया, इसको क्लिक करना आपको यही कमेंट मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंस्टीट्यूट ने काफी क्वेश्चन पूछे हुए, सुपर एट्टी में भी क्वेश्चन है और ये सुपर एट्टी का क्वेश्चन देख लेना, ये देख लेना आपको बन जाएगा। Revocation when takes effect four A two, भाई साहब इसमें तो मैंने जब वन डे बिफोर पढ़ाया था ना, वन डे बिफोर में ये मेरे कमेंट है, ये देखो एग्जाम में क्वेश्चन बनने की प्रबल संभावना है कि जब एजेंट का अथॉरिटी रिवोक कर देते हैं तो उसकी अथॉरिटी रिवोक कब होती है, बोला प्रबल संभावना है, आज वो बना हुआ है। मैं पांच ये हो गया, उसके बाद मैं सीधा पांच ए में जाता हूं। ये जो ये वाला ऑक्शन वाला केस है, तो मैं बताना चाहता हूं सबसे पहले तो देखो ऑक्शन वाले केस में पहला वाला जो है, पहला वाला जो है मे बी लॉफुल मैंने लिखा है, इंस्टीट्यूट केस में अपने कमेंट हो सकते हैं जिसमें ये बोला कि देव को इनवाइट ही नहीं किया गया था, तो भाई साहब देव तू कहां से आ गया बिड करने के लिए, इसलिए हमने किसको दिया, नील को, बराबर है। एक तो ये बात होगी। दूसरी बात जो है यहाँ पे मधु जो on behalf of R and N associates क्या कर रही थी, ऑक्शन कर रही थी, उसके भी बिड को इनवाइट नहीं किया। क्यों पता है क्या, यहाँ पे देखो साफ लिखा हुआ है right to bid was not notified by them, यानी कि आर एन एसोसिएट जो एक ऑक्शनर है, ऑक्शनर किसका है, सेलर का, और ऑक्शनर सेलर का क्या होता है, एजेंट। तो सेलर जब तक अपना राइट टू बिड रिजर्व नहीं करता तो सेलर करे, आ, मतलब बिड सेलर करे चाहे उसका एजेंट करे, एजेंट कर रहा है मतलब कौन कर रहा है, सेलर। तो जब तक सेलर अपना राइट टू बिड रिजर्व नहीं करता तब तक उसके बिड को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। तो सेकंड वाला भी जो है, यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि भाई आर एन एसोसिएट अपने आया है तो वो तो अनलॉफुल ही भाई, वो तो अनलॉफुल ही है। बस पहले वाले में मैं मे बी लॉफुल इसलिए लिखा हूं कि अब ये वाली चीज बड़ी वेग सी है कि भाई उसको इनवाइट नहीं किया था, तो हो सकता है इंस्टीट्यूट का इसमें अलग क्वेश्चन रहे, बट मेरे मोटा मोटा अगर आपको मैं बताऊं तो दोनों लॉफुल है। ये जो मधु और देव आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं ना कि ये लॉफुल नहीं, भाई दोनों लॉफुल है। पहले वाले में तुमको इनवाइट नहीं किया था और दूसरे वाले में तुमने बिड रिजर्व ही नहीं किया था, तो फोकट में आ जाओगे क्या करने के लिए। और ऑक्शन सेल के लिए भी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, ऑक्शन सेल के लिए साफ अगर आप इस लिंक में क्लिक करोगे, ऑक्शन सेल में भी सवाल बनने की प्रबल संभावना, सुपर एट्टी का क्वेश्चन नंबर 54 भी दिया हुआ था। डिसोल्यूशन की अगर बात करूं पांच बी का, तो अगर आप देखोगे यहाँ पे भी जाओगे, मेरे कमेंट है पांच बी में, विदाउट कोर्ट ऑर्डर और विद कोर्ट ऑर्डर दोनों ही इंपॉर्टेंट एग्जाम में आने की प्रबल संभावना। सुपर 80 के पेज नंबर 80 में भी आप जाके देखो, one day before exam revision में भी मैंने इसको कवर किया हुआ है। ये लिंक क्लिक करोगे आपको यही स्टेटमेंट मिलेगा जो मैं बोल रहा हूं अभी। तो वन डे बिफोर जिसने देखा भाई साहब और सुपर 80 किया उसको सब बना। मैं पांच सी के अंदर जाता हूं, देखो सेक्शन 39 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नॉन परफॉर्मेंस के ऊपर है। ये देखो कि भाई पार्टी परफॉर्म ही नहीं कर रहा है तो क्या राइट है प्रोमिसी के, क्या राइट है, तो भाई प्रोमिसी कॉन्ट्रैक्ट को एंड कर सकता है या तो कंटिन्यू कर सकता है, डैमेज दोनों केस में ले सकता है। अब ये देखो ये वाला डिसऑनर के ऊपर कि भाई साहब चेक इशू किया, इनसफिशिएंसी ऑफ फंड था, तो भाई जो पेई है जैसे ही उसको इनसफिशिएंसी का नोटिस आया वो 30 दिन के अंदर नोटिस जारी करेगा ड्रॉर को, ड्रॉर अगले 15 दिन के अंदर पेमेंट करना चाहिए, नहीं किया तो कोर्ट में जा सकता है कौन, ड्रॉर। जितना चेक का अमाउंट था जो बाउंस है उसका डबल पेनल्टी लग सकती है और साथ साथ में 2 साल की जेल हो सकती है या तो दोनों हो सकता है। आप इस लिंक को क्लिक करना बस, six one thirty eight, one thirty nine दोनों कवर कराए, क्योंकि इसमें यह भी बोला था डोनेशन वाली बात कि अगर डोनेशन की तो क्या हो। तो आप जैसे ही इसको क्लिक करोगे, मैंने आपको बताया 139 के अंदर एक प्रिजम्पशन रहता है, आपने चेक इशू किया मतलब लायबिलिटी डिस्चार्ज करने के लिए, लेकिन आप इस प्रिजम्पशन को रेबुट कर सकते हो, आप प्रूफ कर दो, लिंक क्लिक करो आपको सीधा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बोल के, और इसको मैंने एसीटी के टेस्ट में भी डाला था। कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट और उसके रूल्स, पूरा यूनिट इंपॉर्टेंट है, कुछ हॉट टॉपिक है, सुपर 80 में देख लेना है मेरे कमेंट। और सुपर 80 में क्वेश्चन नंबर 32 और उसका रिलेटेड क्वेश्चन चलेगा, सेम क्वेश्चन आपको मिलेगा, सब यहीं से आया है। मैं सिक्स सी के अंदर चले जाता हूँ, सिक्स सी में अगर अपन जाएंगे तो यहाँ पे देखो सेल और रिटर्न के ऊपर बात है। भाई जे एक होलसेलर है, 100 बैग ऑफ राइस किसको दिया है वो, आ, एक रिटेलर को दिया है। रिटेलर सेल और रिटर्न विद इन 1 मंथ का उसके पास टाइम था। नेक्स्ट डे रिटेलर 5 बैग ऑफ राइस एक रेगुलर कस्टमर के को दे देता है। एक हफ्ते बाद के उसको बताता है कि भाई राइस जो है एज पर द प्राइस नहीं है। अब रिटेलर चाहता है मैं पूरे बैग को वापस कर दूं, भाई पूरा नहीं कर सकते आप, 95 रिटर्न कर सकते हो। सर इसके लिए तो मैं आपको बताना चाहता हूं सुपर 80 का क्वेश्चन नंबर 50 देख लेना, सेम क्वेश्चन है, बस वहां पे टेबल चेयर का एग्जांपल दिया हुआ और यहाँ पे राइस का एग्जांपल दिया। अगर आपने वो पढ़ लिया यानी कि ये आपको बनेगा ही बनेगा। लास्टली मैं बताना चाहता हूं कि सर इसका मतलब यूट्यूब मटेरियल पढ़ ले पास हो जाए। मैं बताना चाहता हूं भाई साहब पेपर इस बार का बहुत अच्छे लेवल का आया था। यूट्यूब के लेक्चर से मुझे नहीं लगता, क्योंकि यूट्यूब पे क्या होता है बच्चा सिर्फ लेता है चीजों को, रेगुलर क्लास में उसको टेस्ट होता है, जैसे हम एसीटी में दस चैप्टर वाइज टेस्ट लिए थे, दो फुल टेस्ट लिए थे, तो उसको एक प्रोसेस मिलती है। यूट्यूब में बच्चा कम एफर्ट लगाता है, रेगुलर क्लास में टीचर भी एफर्ट लगाता है, बच्चा भी एफर्ट लगाता है। यूट्यूब से आप पास हो सकते हो जब आप यूट्यूब के लेक्चर्स के साथ साथ अपनी भी पूरी मेहनत दो। अगर आपकी पूरी अपनी मेहनत नहीं है तो हो सकता है आप यूट्यूब के लेक्चर से भी पास ना हो पाओ। तो ये वाली इसमें मत रहना कि सर की सारी चीजें आ गई तो वही यूट्यूब से ही कर लो। पेपर का लेवल काफी अच्छा था इस बार, न्यू सिलेबस था, काफी सारी चीजें ऐड हुई थी। मैंने भी उस तरीके से अपनी पूरी तैयारी कराई थी। साथ साथ में भाई देखो कैसा है, आपको समझना पड़ेगा आपको मेंटर कैसे चूज करना है। हर कोई पढ़ा रहा है, एग्जाम के बाद पेपर आ रहा है तो हर कोई रिव्यू, क्वेश्चन आ गया तो पेपर का आंसर तो हर कोई बता देगा, बट क्रॉस चेक इट भाई साहब, जो पढ़ाया गया जो बताया गया उससे आपको एग्जाम में कितना फायदा हुआ। मेरी अकाउंटेबिलिटी मैंने आपको अपने सामने दिखा दी है। ये पीडीएफ आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इसमें जो जो मटेरियल का मैंने जिक्र किया, सुपर एट्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एसीटी का टेस्ट वन, एसीटी का टेस्ट टू, आपको जो भी सारी चीजें दिख रही है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब मिल जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका एग्जाम बहुत जबरदस्त गया होगा। कृपा करें कमेंट करके जरूर बताएं one day before super eighty question आपको कैसे लगे, आप मेरे रेगुलर हो तो कैसा एक्सपीरियंस रहा, ईओबी वाले तो कैसा एक्सपीरियंस रहा, यूट्यूब वाले तो कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि हमने बहुत मेहनत की थी इस बार सारी चीजों में और बहुत अच्छे बच्चों के कमेंट आए। तो कृपा करें यूट्यूब के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपका पेपर कैसा गया हो। I wish you all the best for your upcoming examination. Take care दोस्तों, बाय बाय।